हलो फ्रेंड्स यो वेलकूम और मैं चैनल इंडियन मॉम फॉरेवर और आज हम रिव्यू करने वाले हैं पतंजली के कच्छी घानी सरसो तेल के बारे में ये पतंजली का कच्छी घानी सरसो तेल का वन लीटर का पैक है और इसका MRP है 145 रुपीज अगर आप इसका on-date discounted price जाना चाते हैं तो नीचे description box में link available है बात करें इसकी packaging की तो बहुत ही handy सा plastic bottle के अंदर इसकी packaging की गई है जिसके उपर एक धकन है धकन में यहाँ पर एक seal आता है जिसको pull करने से वो तूट जाती है और उसके अंदर इस तरीके का structure बना हुआ है जो की oil को कम-कम धीरे-धीरे करके आने के लिए अलाव करता है ये गम से spill out नहीं होता है इस oil के अंदर अगर nutritional information की बात करें तो per 100 gram के हिसाब से energy 898.2 kilo calorie है total fat की अगर हम बात करें तो 99.8 gram fat है cholesterol 0 mg है vitamin E 32.11 mg है added vitamin A 750 microgram है और added vitamin D 11.25 microgram है इसमें trans fat, protein और carbohydrate बिल्कुल नहीं है और इसमें saturated fat की मात्रा 5.5 gram है अब हम इसकी quality चेक कर लेते हैं तो इसको हम open कर लेते हैं इसकी जो धास होती है सरसो के तेल में उसकी बात करें तो वो बहुत medium type का धास इसके अंदर आता है इसे पहले हमने धारा कची घानी mustard oil का review किया था उसके अंदर जो धास आती हो बहुत तीखी और तीज धास होती है थोड़ा सा light है थोड़ा सा पतला है जब सरसो के तेल से तो अचा की मालिश की जाती है तो उसमें हलकी सी आपको तीखापन महसूस होता है उस सरसो के तेल के वज़े से जबकि इसके अंदर आपको वो तीखापन नहीं महसूस होता है यह आपको नॉर्मल ओयल की तरह ही लगता है और आप इसको स्किन पर आराम से मालिश के लिए यूज कर सकते हैं बिल्कुल भी जरन जैसा आपको ऐसास इसमें नहीं होता है पतनजली के इस मस्टर ओयल को हमने रखा तो इसकी कंसिस्टेंशी में ज्यादा कुछ बदलाब नहीं आया और जब हम इससे कुकिंग वगङरा करते हैं तो सरसू के तेल अंदर बात वोती है जो धांस होती है जो धारा के जो समय थारा के मस्टरन औल को गोलेट राली मिनले एका मनदा बना रहना थी ति कम क्रेंचे कंपर दार था उसक ओए है थे please like share and subscribe my channel पिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई